मैं भारत को भारती अताकी माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगावें अब माताओं को एक छोटी सी बात कहनी है कि हमारे घर में अक्सर माताई गर्भा वस्ता में जब आती है न तो आज कल एक बीमारी हो गई है कि डॉक्टर के पास जाओ, हरस्पीटल में जाओ, बच्चा रहा के होगा, फिर डॉक्टर उसको कहता है सीजेरियन करो, पेट काट के बच्चा निकालो जिस मा को एक बार ऑपरेशन हुआ, उसकी जिंदगी नरख हो जाती है बताए क्या होता है, मैं अब आपसे डॉक्टर की बात कहना चाता हूँ जिस मा को बच्चे के जंब के लिए पेट कटा, उस मा को जिंदगी भर वजन बढ़ता रहता है अब वो मोटी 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 होती ही जाती है अब वो मा सोचती है कि मैं तो कुछ खाती नहीं, फिर भी बजन क्यों बढ़ता वो बजन बढ़ता सीजेरियन आपरेशन के कारण और उस बजन को कोई कम नहीं करता है फिर उस बजन के कारण गुटनी दुखते हैं, कमर दुखते हैं, फिर सब बीमारी आती है तो इसलिए माताओं को लिविदन है कि बच्चों के जन्म के लिए कभी भी ऑपरेशन ना करा है फिर आप बोलेंगी क्या करें मेरी दो-तीन बातें ध्यान से सुन लेना और यह सब बहनें भी सुन लें इस बात को कभी भी किसी मा को गरभा वस्था हो तो उसको आपरेशन ना कराना पड़े इसके लिए छोटे-छोटे दो-तीन उपाई पहला उपाई यह है कि हर दिन रात को मा को गाई का दूद पिलाना घी गाई के गी देशी और गाई का दूद देशी गाई का तो गाई के दूद में एक चमच घी मिला थोड़ी सी उसमें हल्दी मिला और रोज रात को पिलाना जब मा को गरभा वस्था हो दूसरा जिस मा को गरभा वस्था होती है न उसको बच्चा स्वस्थ तंदुरूस्थ पैदा होना चे बीमार ना हो बच्चे के स्वस्थ पैदा होने का सबसे बड़ा अधाद है केल्शियम केल्शियम नाम का एक रसायन होता है जो गरभा वस्था में मा को सबसे ज़्यादा जिरूरी होता है बच्चे के लिए और मा के केल्शियम अगर शरीम में ज़्यादा है न तो हड़ियां लचीली रहती और हड़ियां लचीली रहना तो सारा शरीर फ्लक्सिबल होता और शरीर लचीला हो तो गर्म से बच्चा आसानी से बाहर आता उसको तकलीफ नहीं होती जादा मां को भी तकलीफ नहीं होती इसलिए शरीर में लचीला पन लाने के लिए केल्शियम चलिए तो केल्शियम खिलाओ मां को केल्शियम का मतलब हो था चूना खिलाओ चूना समस्क है पान में जो डगाते हैं और जो पुताई करते हैं पुताई वाले चूने को पानी में डाग दो, 20-25 दिन पड़ा रहने दो, ठंडा हो जाएगा, फिर पानी उपर आ जाएगा, चूने नीचे बढ़ जाएगा, उसमें से एक छोटा सा चुटकी बर चूना, जीरे के दाने के बराबर, गेहूं के दाने के बराबर, किसी भी गर सा चूना रोज खिला, नो महीने लगाता ओर खिला, जो माने थोड़ा थोड़ा चूना रोज खा लिया, नो महीने उसको कभी भी ऑपरेशन की जरुवरत नहीं पड़े Arbeits और जिस माने रात को दूट पिया भी डालके उसको कभी ऑपरेशन की ज़रुवत नहीं पड़ी ठीक है हमारे बच्चे जो ऑपरेशन से होते हैं वो बहुत कमजोर होते हैं दिमाग से कमजोर होते हैं शरीव से कमजोर होते हैं मैं तो देशबर में देखता हूँ, सीजेरियन जित्ते बच्चे हैं, माता पिता को तकलीफ करते हैं, खुद को तो जिन्दिपी पर तकलीफ देने वाएं। इसलिए कोई भी बच्चा भगवान की करपा से स्वस्त और दंदरुस्त दुरुस्त पैदा हो, इसके लिए सब यवस्ताइं भगवान ने शरीर में कर रखी हैं, बस थोड़ी सी सावधानी की ज़रुरत हैं। सबी भी गरववती मां को, बहनों को रात को दूरकंना धी डालके, थोड़ी हल्दी डालके और सबयरे चूना खिलाना दूद्त हैं। । ठीक हैं। और एक निवे माताओं से अगर हो जाए तो, कि जो गर्ववती माताओं हैं वो भी, और स्वस्थ माताओं वो भी, और भाई भी कर सकते हैं इस काम को, पंद्रे मिनिट रोड चक्की चलाना, क्या कहते हैं उसको? घट्टी, ये जो घट्टी होती है न, ये दुनिया की सबसे बहत्री इन एक्सरसाइजर है, इस घट्टी को चलाके मैंने देखा, इस घट्टी को चलाने में सबसे ज़्यादा दबाओ पड़ता है पेट पर, और मा के पेट में गर्वाशे होता है, तो बार बार जब अब घट्टी चलाते हैं, तो घट्टी चलाते हैं तो घर्वाश है जो है न, एक तो क्लाकवाईज और एक एंटी क्लाकवाईज दोनों तरफ घूंगता है, और पंद्रे मिनिट रोज आपने ये घुमा दिया, तो बच्चा तो एकदम स्वस्थ, दुरुस्थ और तंदुरुस्ती होगा, और बिना मा को तकलीफ के होने वाला है, क्योंकि गर्वाशे में फ्लेक्सिबिलिटी अगर है किसी भी मा के, तो बच्चा तो आराम से बाहर आने हैं, तो पंद्रव 20 मिनट माताई घटी चलाएं अगर गर्वाश्था में हैं, तो स्वस्थ हैं तो भी चला सकते हैं, और भाई लोग घटी इसलिए चलाएं कि पेट अंदर हो जाएगा सवाब। ये आजकर सब्सकी तोन बाहर निकल आई हैं, माताओं का पेट बाहर आए तो समझ में आता है वो गर्वाश्था में ये पुरुष किस चक्कर में पेट बाहर में आए इनकी तोन बाहर क्यों आनी चाहिए तो ये अंदर जाना चाहिए पेट और अंदर ले जाने का सबसे सरव उपाय है घटी चलाएं पंद्रही मिनट चलाओ लेकिन नोग चलाओ सब पेट अंदर चलाएं